तो अब हमारे पास ये नेगेटिव सेंटेंस है। सबसे पहले मैंने इसका फार्मूला लिखा है, जो है subject I we you they plus plural plus do not plus first form of verb plus object. अब आपने क्या करना है, ये याद रखना है कि आई वी यू दे और एनी प्लूरल नेम उसके साथ do do लगेगा, do not लगेगा यानी, और उसके बाद ही she it singular के साथ डज लगेगा। ठीक है, बहुत सिंपल है। मैं जाता हूँ आई गो, मैं नहीं जाता I do not go, वो जाता है ही गोज़, याद रखिएगा ही गोज़, वो नहीं जाता he does not go. अब यहाँ जो गोज़ है हमारे पास, अब गोज़ का हमने ई एस यहाँ से हमने यहाँ पे शिफ्ट कर दिया डज में, और गो हमारे पास सिंपल आ गया। यहाँ पे नेगेटिव सेंटेंस ख़त्म हो गया, बहुत ईजी है ये। और do simple ही बनेगा, do not और डज not में आपने जहाँ पे ई एस का इजाफा होगा, आपने नेगेटिव में ई एस का इजाफा, वो पॉजिटिव में ई एस का इजाफा किया हमने, और नेगेटिव में हमने ई एस को डज में शिफ्ट कर दिया, यानी डू के आगे ई एस लगा दिया तो वो डज बन गया। उसके बाद इंट्रोगेटिव सेंटेंस है हमारे पास, तो हमारे पास फार्मूला क्या है, do plus subject plus I we you they plural plus first form of verb plus object. मैंने फार्मूला इसलिए लिखा ताकि आपको आसानी हो, वरना सिंपल यही है आपके पास कि जिसके साथ आप नेगेटिव में do use करोगे उसके साथ आप इंट्रोगेटिव में do use करोगे, जिसके साथ आप डज यूज़ करोगे नेगेटिव में उसके साथ आप इंट्रोगेटिव में भी डज यूज़ करोगे, और लास्ट में आपने क्वेश्चन मार्क लाजमी लगाना। अब जैसे एग्जांपल्स देख लो, क्या मैं स्कूल जाता हूँ, do I go to school, क्या मैं खाना खाती हूँ, do I eat food, क्या वो क्रिकेट खेलता है, डज he play cricket, क्या वो काम करती है, डज she work. Okay, अब इसके बाद हमने आज पढ़ना है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। अब हमारे पास है पास्ट टेंस। पास्ट टेंस का मतलब क्या है, ज़माना माजी। इसको उर्दू में ज़माना माजी कहते हैं। इसकी तारीफ़ है अगर किसी काम का अमल गुजरे हुए ज़माने में शुरू होकर इसी ज़माने में ख़त्म हो जाए। मत-, मतलब ये है कि अगर कोई काम हमने शुरू किया है वो उसी टाइम ख़त्म हो जाए और हमें उसको हम बयान करें कि ये काम मैंने शुरू किया था और वो ख़त्म हो गया, प्रेजेंट में बयान कर रहे हैं तो वो पास्ट टेंस कहलाएगा। ठीक है, और उसकी मिसाल मैंने दूध पिया था, मैंने दूध पिया था बता रहे हैं, लेकिन हम प्रेजेंट में बता रहे हैं, अभी बता रहे हैं कि मैंने दूध पिया था, तो ये पास्ट का टेंस है। हमने मैच हारा, मैंने एक सांप देखा। उसके बाद इसकी उर्दू पहचान क्या है, था, थी, थे, अलिफ छोटी बड़ी है। जब जिसके आखिर में ये आएगा आप समझ जाएंगे कि वो पास्ट इंडेफिनिट टेंस की बात हो रही है। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब इसमें डिड है और ये हर किसी के साथ यूज होता है। जैसे हमारे पास वहाँ था कि एक मिनट, हमारे पास जैसे प्रेजेंट में ये था कि do use होता है subject I we you they और प्लूरल के साथ, और डज यूज़ होता है ही she it singular के साथ। लेकिन यहाँ पे लेकिन यहाँ पे क्या है, did use with all subject, did सारे सब्जेक्ट्स के साथ यूज़।